तो प्यारे बच्चों, हम आपके सामने लेकर के आ गए हैं गणित का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसा कि आपको पता है कि आपका एग्जाम 21 फरवरी को है। 21 फरवरी को जो भी बच्चे एग्जाम देने वाले हैं वो शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेना, क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चन दिए गए सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन देखना और कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर करना। तो आओ बच्चों हम स्टार्ट करते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं बहु बहुविकल्पीय प्रश्न हम सॉल्व कर रहे हैं खंड अ का, ठीक है। तो पहला प्रश्न यहाँ पे क्या कहते हैं बच्चों, कहता है कि एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक क्या है, ये ऐसा कहा जा रहा है ना। तो हम आसानी से निकाल लेंगे। करेंगे क्या, सबसे पहले कि एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक पूछ रहा है, तो तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक सौ छप्पन दिया गया, एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे एक सौ छप्पन, ठीक है। अब हम करते हैं अभाज्य गुणनखंड, कितना से लगेगा बच्चों, तो देखिए लास्ट में सम संख्या तो डेफिनेटली ये दो से लग जाएगा, तो दो से लगाएंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा सात, हासिल जाएगा, इधर हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा आठ, यानी अठहत्तर दूना एक सौ छप्पन। फिर कितना से लगेगा बच्चों, तो ये दो से लगाएंगे, दो से लगाएंगे तो ये हमारे पास कितना होगा, ये तीन हो जाएगा, हासिल ये अठारह, नौ दूना अठारह, उनचालीस होगा। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये तीन से लगाएंगे तो तेरह तिहाई उनचालीस हो जाएगा। अब इसके बाद नहीं लगा तो हमारे पास पूछ रहा था कि दो का घातांक क्या है, यानी दो का घात क्या है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं बच्चों, इसको लिख सकते हैं दो गुने दो गुने में तीन और गुने में तेरह। अगर अगर अब इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, दो का घात कितना, दो दो बार है तो इसको लिख सकते दो का घात दो, ऐसे लिख सकते हैं, गुने में तीन और गुने में तेरह, ऐसे लिख सकते हैं। तो दो का घात कितना हुआ बच्चों, दो आया, तो इसका ऑप्शन क्या होगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर हो गया। तो प्यारे बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पहला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रोमन अंक एक इस, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं बाबू यहाँ पे दूसरा प्रश्न की। दूसरा प्रश्न यहाँ पे क्या कहता है कि निम्नलिखित में कौन सा युग्म सअभाज्य है। तो सअभाज्य संख्या पहचानने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी संख्या दिया रहता है उन दोनों में से क्या करते हैं, सबसे पहले हम मौसा ज्ञात करते हैं। अगर मौसा ज्ञात करते हैं, अगर एक आता है मौसा तो वही अभाज्य संख्या कहलाता है। तो पहला प्रश्न को हम देख लेते हैं। पहला में दिया गया चौदह और पैंतीस, तो चौदह और पैंतीस दिया गया ना पहला में, ठीक है। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं, चौदह का फैक्टर कर लेते हैं। चौदह का फैक्टर करेंगे तो दो से लगाएंगे तो हमारे पास कितना होगा, ये सात होगा। अब यहाँ पे सात से लगाएंगे तो यहाँ पे एक आ जाएगा, है ना। अब यहाँ पे पैंतीस का फैक्टर करेंगे तो ये कितना से, देखिए लास्ट में हमारे पास विषम संख्या है तो ये विषम संख्या से ही लगेगा, दो से तो लगेगा नहीं, तीन से लगेगा, तीन से भी नहीं लगेगा, ये पाँच से लगेगा, तो पाँच सते पैंतीस हो जाएगा। फिर हम इसको लगाएंगे कितना से, सात से लगाएंगे तो एक आएगा। अब इसका मौसा ज्ञात करना है, तो मौसा क्या होता है कि इन दोनों में से जो मैच कर रहा है उसको हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मौसा ज्ञात कर लेते हैं। तो मौसा ज्ञात करेंगे बाबू तो देखो यहाँ पे सात है, यहाँ भी सात है, तो ये सात निकल जाएगा, यहाँ एक है, यहाँ भी एक है, तो इन दोनों एक में से एक निकल जाएगा। तो कहने का मतलब मौसा आ गया सात। तो ये हमारे पास अभाज्य संख्या नहीं हुआ पहला, क्यों? क्योंकि जब हम इसका मौसा ज्ञात किए तो सात आया है, एक नहीं आया। जिसका मौसा एक आएगा वही हमारे पास अभाज्य संख्या होगा, ठीक है। तो पहला जो हमारे पास जो निकाला ये नहीं हो सकता है।
दूसरा निकालते हैं 18 और 25 का। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हम दूसरा को देख लेते हैं 18। 18 का फैक्टर करेंगे तो कितना से लगेगा, दो से लगेगा तो ये 9 होगा। फिर इसको लगाएंगे तीन से तो ये तीन होगा, फिर इसको तीन से लगाएं तो ये एक होगा। अब हम 25 का फैक्टर कर लेते हैं, 25 का फैक्टर करेंगे तो पाँच से तो ये पचा पच्चीस। अब ये कितना से लगेगा, पाँच से, तो ये एक आएगा, है ना। अब देखेंगे इसमें कौन मिल रहा है, तो बाबू यहाँ पे देखिए कुछ नहीं मिल रहा है, यहाँ पे सिर्फ एक और एक मिल रहा है। तो मौसा हमने निकाला, मौसा हमने निकाला तो बाबू सिर्फ क्या आया, इन दोनों में से एक निकल करके आ जाए, जिसका पेड़ लगता है उसमें से एक निकाल लेते हैं, वही मौसा होता है। तो मौसा हमारे पास एक आया, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जिसका मौसा एक आ जाता है वह अभाज्य संख्या हो जाता है, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं बाबू यहाँ पे तीसरा प्रश्न की। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिए। कहता है रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स माइनस के थ्री वाई बराबर यानी प्लस के दो बराबर जीरो कॉमा छः एक्स माइनस के नौ वाई प्लस के पाँच बराबर जीरो के कितने हल होंगे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो प्यारे बच्चों हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके A one, A one B one C one ये सब लिख लेंगे, A two B two C two निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास पहला, ये पहला समीकरण हो जाएगा, ये बाद में ये दूसरा समीकरण इसको हम मान लेंगे। तो ए वन का मान क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ पे देख लो, ए वन का मान हो जाएगा, इसमें दो एक्स है तो यहाँ दो लेंगे, ठीक है। बी वन का मान कितना हो जाएगा बाबू, बी वन का मान हो जाएगा माइनस के तीन, और सी वन का मान कितना हो जाएगा बाबू, तो सी वन का माइनस मान हो जाएगा प्लस का दो हो जाएगा, ठीक है। वही हम बात करते हैं बाबू, यहाँ पे देख लो कि ए टू का मान कितना हो जाएगा, तो ए टू का मान हो जाएगा बाबू यहाँ पे छः हो जाएगा, ठीक है। और वहीं पे हम बात करते हैं बी टू, बी टू का मान कितना हो जाएगा, तो बी टू का मान हो जाएगा माइनस के नौ हो जाएगा। वही बात करते हैं सी टू की, तो सी टू का मान यहाँ हो जाएगा पाँच। अब वही हम तुलना करेंगे ए वन बटा ए टू पे, तो ए वन बटा ए टू बराबर है, ए वन हमारे पास कितना, ए वन हमारे पास दो है और ए टू हमारे पास छः है, काटेंगे दो तिहाई छः कट जाएगा एक मतलब, यानी हमारे हमारे पास जो आ जाएगा एक बटा तीन आ जाएगा। अब हम निकालेंगे बी वन, बी वन बटा में बी टू, तो बी वन बटा बी टू देख लेते हैं। बी वन हमारे पास कितना है बाबू, बी वन हमारे पास है माइनस के तीन, और बी टू हमारे पास कितना है, तो बी टू हमारे पास है माइनस के नौ, माइनस से माइनस कैंसिल, तीन तिहाई नौ कट गया, तो हमारे पास ये एक, तो कहने का मतलब ये एक बटा तीन आ गया बी वन बटा बी टू। अब सी वन बटा सी टू निकालेंगे, तो सी वन बटा सी टू, सी वन हमारे पास कितना है बाबू, सी वन है प्लस का दो, देन सी टू हमारे पास कितना है, तो सी टू हमारे पास है प्लस का पाँच, है ना, तो पाँच रख दिए। तो कहने का मतलब देखिए कि ये और ये बराबर है, कहने का मतलब ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू दोनों बराबर है, लेकिन सी वन बटा सी टू बराबर नहीं है, क्योंकि इन दोनों का मान बराबर है लेकिन ये मान अलग है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं बाबू कि ए वन बट ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा में बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटा में सी टू, है ना। तो इस प्रकार का जब भी आता है तो हम क्या कहते हैं बाबू कि इस प्रकार के समीकरण का कोई हल नहीं है, यही ना कहते हैं। तो इस प्रकार के समीकरण का क्या है बाबू, तो कोई हल नहीं है, ठीक है। तो हमारे पास इसका आंसर क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब आ जाओ बच्चों, यहाँ पे चौथा प्रश्न को सॉल्व करते हैं। चौथा प्रश्न कहता है कि द्विघात समीकरण इतना इतना बराबर जीरो की मूलों की प्रकृति है। तो मूलों की प्रकृति ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, डी ज्ञात कर लेते हैं। तो डी बराबर हम क्या लिखते हैं, बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी लिखते हैं। तो हम यहाँ पे करेंगे क्या, बी का मान क्या है हमारे पास, तो बाबू यहाँ पे देख लो बी का मान है, यहाँ पे एक्स जो नजर आ रहा है इसमें एक छिपा है तो एक का स्क्वायर कर देंगे और माइनस के चार गुने में ए, ए की वैल्यू यहाँ एक्स स्क्वायर है, इसमें एक छिपा है एक रख देंगे, गुने में सी का मान क्या है इसमें पाँच रहता है तो पाँच रख देंगे। कहने का मतलब एक का स्क्वायर एक हो जाएगा और माइनस के चार से एक में गुना करेंगे चार, चार से पाँच में गुना करेंगे तो बीस हो जाएगा। कहने का मतलब एक में से बीस जाएगा तो माइनस के उन्नीस आ गया है ना। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि डी का मान जो है वो माइनस के उन्नीस आया, मतलब क्या हुआ कि जीरो से छोटा हुआ ना। डी का मान जीरो से हम क्या कह सकते हैं, छोटा है क्योंकि माइनस में है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि डी का मान जो है वो जीरो से छोटा है। तो इस प्रकार के कंडीशन आ गया। तो जब इस प्रकार के कंडीशन आता है तो हम क्या कहते हैं बाबू, इसका अवास्तविक मूल होता है, यानी इसका कोई हल नहीं होता, कोई मूल नहीं होता है, ठीक है। तो हमारे पास अवास्तविक हो जाएगा, ये तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, चार का कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू। अब हम क्या करते हैं, आइए अगला प्रश्न ले लेते हैं, ठीक है। तो आपने इसको सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं बाबू, पांचवा प्रश्न को हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे पांचवा प्रश्न कहता है कि एक समचतुर्भुज के विकर्ण 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है, इसकी प्रत्येक भुजा निम्नलिखित में किसके बराबर में है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो एक समचतुर्भुज बना लेंगे। तो इस तरीके से हमने क्या किया, यहाँ पे एक समचतुर्भुज बना लिया, ठीक है। देन समचतुर्भुज बना लेने के बाद हम क्या करेंगे बाबू, हम यहाँ पे करते क्या है, ये जो देख रहे हैं हमारे पास विकर्ण जो 6 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर, चलो यहाँ पे हम क्या करते हैं विकर्ण खींच लेते हैं। सबसे पहले इसका नामकरण कर देते, ए है, ये बी है, ये सी है, मान लो ये डी है, तो इसके विकर्ण खींच लेते हैं। तो एक ये विकर्ण हो गया और एक ऐसे विकर्ण होता है ना, तो एक ये विकर्ण हमने खींच लिया, ठीक है। और एक विकर्ण जो है दूसरे विकर्ण को मान लो कि ये ओ बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, बिंदु पे, ठीक है, तो प्रतिच्छेद करती है। तो पहले विकर्ण 6 सेंटीमीटर, दूसरा विकर्ण 8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मान लो कि ये दूसरा विकर्ण है, इसको हम 8 सेंटीमीटर मान लेते हैं। तो दूसरा विकर्ण डी बी है, तो डी बी हम मान लेते हैं बाबू यहाँ पे 8 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद ए सी विकर्ण मान लेते हैं, तो ए सी हमारे पास कितना है, मान लेते हैं कि 6 सेंटीमीटर, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, इसको 8 मान लो या उसको 6 मान लो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैंने मान लिया, ठीक है, सेंटीमीटर। अब यहाँ पे आपको पता होगा कि जब विकर्ण एक दूसरे को जहाँ पे प्रतिच्छेद करती है वो क्या होता है कि बराबर बराबर दूरी में बांट देती है। तो जैसे ये बिंदु जो हो गया ना, डीबी को बराबर बराबर दूरी में बांट दिया, जितना डीओ होगा उतना ही ओबी होगा। उसी तरीके से ये बिंदु एसी को भी बराबर बराबर दूरी में बांट दिया, जितना ओए होगा उतना ही ओसी होगा, ठीक है।
और आपको पता है कि विकर्ण जो होता है ना, एक दूसरे को जहां पे काटता है वहां पे क्या होता है बाबू, समकोण होता है, ठीक है। तो मान लो कि हम कोई एक त्रिभुज ले लेते हैं कि त्रिभुज ए ओ बी ले लेते हैं, ठीक है। तो त्रिभुज ए ओ बी में चलेंगे, यहाँ पे लिखते हैं त्रिभुज ए ओ बी में, ठीक है। अब यहाँ पे कोण जो है वो यहाँ पे क्या है, 90 डिग्री यानी समकोण है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि कहता है किसके बराबर में है क्या, तो भाई भुजा आपसे पूछा जा रहा है, तो इनकी प्रत्येक भुजा आपको पूछा जा रहा है कि किसके बराबर में होगा, इन चार ऑप्शन में से निकाल लेंगे बाबू। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर यहाँ पे देख लो कि डीबी हमारे पास 8 सेंटीमीटर है तो ओबी कितना हो जाएगा, तो ओबी हो जाएगा बाबू, इसका आधा कर देंगे तो 8 का आधा करेंगे तो कितना होगा बाबू, 4 होगा। तो हम यहाँ पे 4 तो कर ही सकते हैं ओबी, है ना। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं डीबी का आधा जो है वो ओबी है, तो ओबी यहाँ पे लिख देते हैं बाबू, ओबी हो जाएगा 4 सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। उसी तरीके से एसी हमारे पास 6 सेंटीमीटर है, तो एओ हमारे पास कितना हो जाएगा बाबू, ए हो जाएगा 6 का आधा यानी 3 सेंटीमीटर हो जाएगा, तो ये हमारे पास 3 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करेंगे, ये भुजा ज्ञात कर लेंगे। कैसे ज्ञात करेंगे, तो समकोण के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। तो कर्ण निकल जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि इस समचतुर्भुज का भुजा एक निकल गया, है ना। तो ए ओ बी में चलते हैं कि कर्ण बराबर, कर्ण बराबर हमारे पास कर्ण क्या है, ए बी, तो ए बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा बाबू, वही लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो किसी को भी लंब मान सकते हो, किसी को भी आधार यहाँ पे मान सकते हो। तो लंब हम मान लेते हैं, चलो बी ओ, तो बी ओ का स्क्वायर और प्लस में ए ओ का स्क्वायर जो आधार हम कहते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ए बी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा बी ओ हमारे पास हो जाएगा कितना, तो बी ओ चार, चार का स्क्वायर करेंगे तो डायरेक्ट सोलह कर दें, प्लस में ए ओ हमारे पास हो जाएगा तीन, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा, है कि नहीं, तो नौ हो गया। अब देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए बी लिख देते हैं और स्क्वायर हटा देंगे, ठीक है। सोलह नौ कितना हो जाएगा बाबू, पच्चीस हो जाएगा, रूट अंडर डाल दो क्योंकि स्क्वायर हटा, तो इसका आंसर कितना आ गया बाबू, पाँच आ गया, है ना। तो ए बी का मान हो गया पाँच, तो इसका मतलब पाँच के बराबर हो गया, तो तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ओके, पाँच का तीसरा ऑप्शन। छठा कहता है कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा किसके बराबर हो जाएगा बाबू, तो ये तो जिंदा सूत्र पूछ दिया है, तो कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा होता है साइन थीटा के बराबर, ये दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ठीक है। वही हम बात करते हैं यहाँ पे कि अब आ जाओ बच्चों, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, सातवां प्रश्न सॉल्व करते हैं। सातवां कहता है कि टेन थीटा बराबर इतना तो साइन थीटा का मान क्या होगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे पूछा जा रहा है कि टेन थीटा का मान यानी कहा जा रहा है बारह बट्टे पाँच कह रहा है, तो साइन थीटा का मान पूछा जा रहा है ना। तो टेन थीटा बराबर सूत्र क्या होता है बाबू, तो पी बाई बी होता है। तो पी की वैल्यू हमारे पास बारह, बी की वैल्यू बी हो गया है ना, यानी बी की वैल्यू पाँच हो गया। तो हम यहाँ पे एच निकालेंगे यानी हाइपोटेनियस बोले तो कर्ण निकालेंगे। तो कर्ण बराबर क्या होता है बाबू, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो लंब हमारे पास बारह, बारह का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा बाबू, एक सौ चौवालीस हो जाएगा, मैंने डायरेक्ट कर दिया। प्लस में आधार का स्क्वायर, आधार हमारे पास पाँच, पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पचास पच्चीस हो जाएगा, रूट डाल देंगे यहाँ पे, तो एच बराबर कितना होगा, पाँच चार नौ हो जाएगा, चार दो छः हो जाएगा, यहाँ पे एक हो जाएगा। क्या मैंने सही किया क्या, देख लेते हैं, पाँच चार नौ, चार दो छः, तो यहाँ पे दो क्यों डाल दिया है ना, और ये एक हो जाएगा। एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होता है बाबू, तेरह होता है, तो एच हमारे पास तेरह आ गया। अब साइन थीटा का सूत्र क्या होता है बाबू, तो साइन थीटा का सूत्र होता है पी बाई एच होता है, तो पी की वैल्यू हमारे पास कितना, पी की वैल्यू बारह है और एच की वैल्यू हमारे पास तेरह है, तो बारह बटा तेरह करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बारह बटा तेरह कहाँ है देख लेना, ये दूसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं बाबू यहाँ पे आठवां प्रश्न की। आठवां क्या कहता है कि दो गोले के आयतनों का अनुपात इतना है तो उनके संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे हम करेंगे क्या, पहले यहाँ पे कहता है कि दो गोले के आयतनों का अनुपात, तो पहला गोले के आयतन का अनुपात यानी आठ है पहले गोले का आयतन और दूसरे गोले का आयतन जो है वो सत्ताईस है, तो दोनों के आयतनों का अनुपात आठ अनुपात सत्ताईस है। तो गोले का आयतन क्या होता है बाबू, तो फोर बाई थ्री होता है, पाई आर क्यू होता है, ठीक है। इसको आर वन मान लेते हैं, मान लेते हैं कि पहले गोले का आयतन है, अनुपात पूछा जा रहा है कि तो, तो हम बट्टा कर देंगे four by three pi r cube करेंगे, ये दूसरे गोले का आयतन हो गया। इन दोनों का अनुपात दिया गया कितना, आठ अनुपात सत्ताईस, मतलब आठ बटे हो जाएगा सत्ताईस। अब यहाँ पे काट लो, यहाँ पे देख लो आठवां प्रश्न हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो ये फोर बाई थ्री पाई से four by three pi cancel, R one और are to का मान बच गया कि हमारे पास आठ बटे सत्ताईस। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे बाबू, तो यहाँ निकाल लेते हैं कि आर वन और बट्टे में are to निकालना है ना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्यूब लगा है तो हम ये क्यूब हटाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, घनमूल इधर आ जाएगा, ठीक है। तो आठ का इधर घनमूल हो जाएगा, वहीं हम बात करें इधर तो सत्ताईस का घनमूल हो जाएगा, है कि नहीं, क्योंकि यहाँ क्यूब हटा दिए तो। तो देखो आठ का घनमूल निकालेंगे तो क्या होगा, आठ को आप लिख सकते हो क्या, आठ को आप लिख सकते हो दो गुने में दो गुने में दो, यही लिख सकते हो ना आठ को, तो दो दूना चार, चार दूना आठ, तो तीन गो दो में से एक गो दो बाहर करते घनमूल में, तो यहाँ पे दो आ जाएगा। सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, तीन गुने तीन गुने तीन, यानी तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो सत्ताईस का वर्गमूल घनमूल निकालोगे तो तीन आएगा। तो आर वन का मान हो गया दो, are to का मान हो गया तीन। तो कहता है भैया यहाँ पे कि संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल का अनुपात, यानी गोले के संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल का अनुपात हमें निकालना है। तो गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है बाबू, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। आर वन मान लेते हैं और four pi r square, r इसको टू मान लेते हैं। तो हम कैसे निकालेंगे बाबू, तो यहाँ पे क्या करेंगे, फोर फोर पाई से फोर पाई कैंसिल कट गया, तो आर वन बटे are to बचा। आर वन की वैल्यू दो है तो दो का यहाँ पे वर्ग कर लो पहले, are to की वैल्यू तीन है तो तीन का यहाँ वर्ग कर लो क्योंकि यहाँ वर्ग है, तो दो का वर्ग चार और तीन का वर्ग नौ, तो चार अनुपात नौ आंसर आ जाएगा, है कि नहीं। तो चार अनुपात नौ इसका आंसर देख लेना आठवां का, तो आठवां का चार अनुपात नौ यानी यहाँ पे चौथा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं हम बात कर लेते हैं कामा, तो यहाँ पे नौ की, नौ क्या कहता है कि यदि किसी बारंबारता सारणी का माध्य सत्ताईस एवं माध्यिका तैंतीस हो तो बहुलक बराबर होगा। तो बहुलक बराबर आपको फॉर्मूला पता है कि नहीं पता है, तो मैं आपको बता देता हूं बाबू। तो बहुलक बराबर जो होता है ना, बहुलक बराबर जो होता है वो थ्री माध्यक या माध्यिका कह सकते हो, तो थ्री माध्यक है ना माइनस के टू माध्य होता है, ठीक है, टू माध्य। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे बाबू, माध्य, माध्य हमारे पास सत्ताईस और माध्यिका यानी माध्यक है एक ही बात है, ठीक है, तो माध्यिका तैंतीस है, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन गुने माध्यिका हमारे पास कितना तैंतीस, तो हम लिखेंगे तैंतीस और माइनस के दो गुने में माध्य हमारे पास सत्ताईस, तो हम लिखेंगे सत्ताईस। तो हमारे पास क्या तैंतीस तिहाई कितना हो जाएगा, निन्यानवे हो जाएगा, माइनस के सत्ताईस गुना कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। तो अब घटाएंगे चौवन, निन्यानवे में से चौवन, तो नौ में से चार गया तो पाँच, और नौ में से पाँच गया तो चार, पैंतालीस हो गया, यानी बहुलक जो आ गया बाबू पैंतालीस आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन तीन सही हो गया, ठीक है, नौ का। तो प्यारे बच्चों अब हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे प्रश्न क्रमांक दस। दस क्या कहता है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो उनकी परिधियों का अनुपात होगा। तो दो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है बाबू, पाई आर स्क्वायर होता है, तो इसको आर वन मान लेते हैं और इसको are to मान लेते हैं, ठीक है, पाई आर स्क्वायर यानी इसको are to मान लेते हैं। दो वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर कर दिए, ठीक है, आर वन are to कर दिए। इनके क्षेत्रफल का अनुपात नौ अनुपात चार है तो नौ बटे चार लिख सकते हैं। पाई से पाई कैंसिल, तो आर वन और are to हमें निकालना है ना, तो हम निकालेंगे क्या बाबू, यहाँ पे आर वन बटे में are to लिखेंगे और इधर नौ बटे में चार है तो चार, इसका वर्गमूल डाल देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ भी वर्ग था यहाँ भी वर्ग था, वर्ग हटाएंगे तो वर्गमूल पड़ जाएगा। तो नौ का वर्गमूल कितना होगा बाबू, तीन होगा, दो का चार का वर्गमूल कितना होगा, दो। तो आर वन का मान तीन और are to का मान दो आ गया। तो हमें निकालना क्या है बाबू, यहाँ पे परिधियों का अनुपात। तो वृत्त की परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है और बट्टे में लिखेंगे टू पाई आर, है ना। ये इसको आर वन इसको are to मान लेंगे, तो टू पाई से टू पाई कैंसिल, तो हमारे पास बचा आर वन बटे are to, तो आर वन का मान है हमारे पास तीन और are to का मान है दो, तो कहने का मतलब तीन अनुपात दो ही आंसर आ गया, है ना, तीन अनुपात दो यानी पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब यहाँ पे प्रश्न क्रमांक ग्यारह को सॉल्व करेंगे। ग्यारह क्या कहता है कि टेन इक्कीस डिग्री बटे कॉस उनहत्तर डिग्री, तो इसको हम सॉल्व करेंगे। तो इसमें से क्या करो, किसी एक को बदल लो, है ना, टेन इक्कीस डिग्री को ही बदल लो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, तो टेन है तो टेन लिखेंगे। उसके बाद हम नब्बे डिग्री में से कितना डिग्री घटाएंगे कि इक्कीस डिग्री आ जाए, तो आप कहोगे बाबू उनहत्तर डिग्री, है ना, उनहत्तर डिग्री घटाएंगे तभी तो आएगा ना। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि टेन है तो टेन रहेगा, नब्बे में से उनहत्तर डिग्री घटाएंगे तो इक्कीस डिग्री पहुंच जाएगा। तो इसको ऐसे तोड़ सकते हैं। और बट्टे में क्या है, कॉट उनहत्तर डिग्री, तो उनहत्तर डिग्री। अब हम क्या करेंगे, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, ये थीटा के स्थान पर उनहत्तर डिग्री है, तो टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, थीटा के स्थान पर उनहत्तर डिग्री, तो उनहत्तर डिग्री बट्टे में यहाँ पे हो जाएगा कॉट उनहत्तर डिग्री, ठीक है। इससे ये कैंसिल, तो हमारे पास आ जाएगा एक, यही हमारे पास क्या हो जाएगा बाबू, एक आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे एक आ जाएगा तो यहाँ पे ग्यारह का एक देखेंगे, यानी ऑप्शन ये करेक्ट आंसर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे बाबू, बारह देखेंगे। बारह कहता है कि एक से सौ तक की धनात्मक सम संख्याओं का माध्य होगा। एक से सौ तक की धनात्मक सम संख्या का माध्य, सौ तक नहीं दस तक, तो एक से दस तक धनात्मक सम संख्या कौन कौन है बाबू, है ना, वो हम देखेंगे। तो देख लेते हैं बाबू क्या दिक्कत है, ये तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, है ना। तो एक से दस तक पहला तो सम संख्या दो है, उसके बाद चार है, उसके बाद छः है, उसके बाद आठ है, और ये दस भी है, क्योंकि दस भी लेंगे दस तक कह रहा है इसलिए, है ना। तो प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की संख्या माध्य बराबर है ना, तो इन सभी को जोड़ देंगे। तो हमारे पास इसका जब निकालेंगे तो क्या होगा, सभी को ऐड करना पड़ेगा आपको, ठीक है, ऐड करना पड़ेगा। और कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच है तो पाँच रखेंगे, सबको जोड़ेंगे, छः चार दस है ना, दस और दस बीस, बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस हो जाएगा, तीस बट्टे पाँच हम काटेंगे, छः पंचे तीस, तो हमारे पास छः आंसर आ जाएगा, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं तेरह की। तेरह क्या कहता है कि निम्न में से कौन यौगिक संख्या है बाबू, निम्न में से कौन यौगिक संख्या है। यौगिक संख्या को संयुक्त संख्या भी कहते हैं, है ना, और भाज्य संख्या भी कहते हैं। तो भाज्य संख्या उसे कहते हैं जिसका अभाज्य गुणनखंड करने पर तीन, मिनिमम तीन संख्या आ जाए, मैक्सिमम जितना आ जाए उसे कोई मतलब नहीं है, मिनिमम तीन संख्या। तो ग्यारह का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो आप क्या लिख सकते हो, ग्यारह गुने एक ही लिख सकते हैं, इसमें तो दो ही आ गया, तो दो आया तो ये सिर्फ भाज्य संख्या, ये अभाज्य संख्या है, भाज्य नहीं। भाज्य संख्या में मिनिमम तीन अभाज्य गुणनखंड होना चाहिए। इक्कीस को देखेंगे, इक्कीस को तोड़ेंगे तो क्या लिख सकते हैं, सात गुने में तीन, सात इक्कीस, और उसके बाद क्या लिख सकते हैं, इक्कीस भी तो लिख सकते हैं, इक्कीस से भी कटेगा, है ना, क्योंकि मान लो कि इक्कीस को अगर काट रहे हो तो इक्कीस तो आप इक्कीस से भी काट सकते हो, उसके बाद तीन से भी काट सकते हो, है ना, उसके बाद सात से भी काट सकते हो। तो कहने का मतलब इसका मिनिमम जो है ना बाबू वो तीन आ गया, तीन संख्या आ गया, मैक्सिमम कितना जाए उसे कोई मतलब नहीं। तो समझो कि इक्कीस हमारे पास क्या है, एक यौगिक संख्या यानी भाज्य। आपने इस प्रश्न को समझ लिया है ना, इसका इक्कीस आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों अगर मैं आपको बता दूं कि video पसंद आ रहा है ना तो लाइक एंड शेयर सभी करना, सभी ग्रुप में फैला देना, ठीक है, क्योंकि आप लोग जब तक आ, खुद हमको सपोर्ट नहीं करेंगे तब तक मन नहीं लगेगा, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।